Hello friends, welcome back to my channel. अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक करें। आज हम इस तरह से mat बनाना सीखेंगे। देखो बहुत ही काम की चीज़ है। तो हमने ये दो purani bori ली है जो कि चावल की है। इसका एंड पार्ट काट के हटा देंगे। फिर हम इसे ढाई ढाई इंच की स्ट्रिप्स में कट कर लेंगे। सारी बोरियों को हम इसी तरह से काट के पहले तैयार कर लेंगे। मैं इसमें दो बोरी का यूज़ कर रही हूँ, तो आपको जितना बड़ा बनाना हो आप उतनी बोरी ले लें। तो इस तरह से देखो काट लिया है सारी स्ट्रिप्स को। अब हम इसे अलग कर लेंगे। एक एंड को पकड़ करके बीचों बीच हम सीजर से काट करके इसकी लंबी स्ट्रिप्स बना लेंगे। इस तरह से हम सारी बोरियों को रेडी कर लेंगे। ऐसे ही हम दूसरी बोरी को भी कर लेंगे। एंड पार्ट कट करके लंबी लंबी स्ट्रिप्स में इसे भी हम तैयार कर लेंगे। देखो इस तरह से, और बीच से ऐसे कट करके इसे एक लंबी पट्टी में कन्वर्ट कर लेंगे। तो ये हो गया हमारा तैयार। इसका मेज़रमेंट देखिए ढाई इंच और लंबाई में ये है थर्टी नाइन इंच। तो इसी तरह से हम एक पुरानी फुल पैंट से ढाई ढाई इंच की पट्टियाँ काट लिए हैं। ये मैंने एक सुई ली है जिससे हम बोरी की बॉर्डर को फिनिश करेंगे। मैंने एक एंड से सिलाई करना शुरू किया है, उसे एकदम नीचे तक देखो सिलाई कर लिया है मैंने। अब इसे पलट करके दूसरी तरफ भी हम सिलाई लगा लेंगे, जैसा कि हम लोग एजेस को फिनिश करते हैं उसी तरह से। आप ये सारा काम सिलाई मशीन से भी कर सकते हो, लेकिन मैं हाथ से कर रही हूँ सारा काम। तो देखो इस तरह से करते हुए पूरे एंड तक करते हुए हम इसे हम इसकी बॉर्डर को फिनिश कर लेंगे। बोरी से मैंने टोटल बाईस पट्टियाँ काटी थी क्योंकि मुझे स्क्वायर mat बनाना है। तो आप जितना बड़ा बनाओगे वह इस तरह से काट लें। तो देखो ग्यारह पट्टियाँ मैंने इस तरह से बिछा ली हैं। अब मैं इसकी लंबाई नाप लूँगी। तो ये टोटल थर्टी टू इंच आया है और दो इंच हम बढ़ा के लेंगे थर्टी फोर इंच, ताकि हमारा साइड का एजेस भी ख़त्म हो जाए सिलाई में ही। देखो मैंने दो पट्टियाँ काट लिया है और मैं सुई ले रही हूँ जिससे गद्दा सिला जाता है। उसमें मैंने ऊन डाल रखा है ताकि मजबूत बने। आप भी किसी भी कलर का ऊन ले सकते हैं या कुछ भी कोई भी धागा ले सकते हैं। तो इस तरह से मैं इसे सिलाई कर लूँगी ताकि ये कपड़े के साथ अटैच हो जाए सारी पट्टियाँ और इधर उधर हो नहीं। देखो इस तरह से अटैच करके इसे फिक्स कर देना है। एक पट्टी को मैंने इसे अटैच कर लिया कपड़े से। इसी तरह से हम दूसरे तीसरे सारे को कर लेते हैं। तो देखो अभी तक मैंने पांच पट्टियाँ अटैच की। यहाँ मेरा ऊन ख़त्म हो गया है। तो देखो यहाँ पर इसे कैसे फिक्स करना है। तो पीछे साइड से इसे इंसर्ट करके हम इस पर एक नॉट लगा देंगे ताकि ये अच्छे से पक्का हो जाए। इस तरह से करते हुए सुई में सुई को धागे में से निकालते हुए देखो इस तरह से नॉट लगा देंगे। और फिर हम इस पर जो है गांठ बांध देंगे, तीन चार गांठ, ताकि पक्का हो जाए बिल्कुल भी।
देखो इस तरीके से, और इसे कट कर देंगे कैंची से। तो ये हमारा हो गया। तो वहाँ तक हम पूरी सिलाई करके इसे रेडी कर लेते हैं। तो देखो इसे मैंने पूरे में अटैच कर दिया, सारी स्ट्रिप्स को एक कपड़े में अटैच करके इसे कंप्लीट कर दिया है। इसे दूसरी तरफ हमने जो एक एक इंच बढ़ा करके दोनों तरफ लिया था, बत्तीस इंच को चौंतीस इंच में, तो वो अभी हम कंप्लीट कर लेंगे ताकि देखो इस तरह से एजेस भी फिनिश हो जाए इसके। और इसे हम मोड़ते हुए सिलाई लगा देंगे। डबल मेहनत हमें नहीं करना होगा कि फिर से कपड़े को इसमें जॉइन नहीं करना पड़ेगा। तो देखो इस तरह से सिलाई करते हुए इससे हमारा एजेस भी साइड का फिनिश हो जाएगा, कुछ दिखेगा भी नहीं रॉ एजेस। तो इस तरह से हम सारे पर पूरे पर सिलाई कर लेंगे लंबाई में। तो देखो एक तरफ का ख़त्म हो गया ना, ध्यान से देखना यहाँ पर, यहाँ हमें ब्लॉक बनाना है। तो एक को हम रहने देंगे, दूसरे को हम उठा देंगे, उल्टी तरफ कर देंगे, फिर एक को रहने देंगे इस तरह से करते हुए, और बीच में एक पट्टी डाल देंगे, ठीक है, इस तरह से। और दोनों तरफ हम पिन लगा देंगे ताकि ये खिसके नहीं। अगर आपके पास कपड़ा वाला पिन हो तो ठीक है, नहीं तो मैं तो सेफ्टी पिन यूज़ कर रही हूँ, तो आप भी वैसे ही कर लेना। दोनों तरफ हमने पिन लगा दिया। अब उसे हम वापस कर देंगे वैसे ही। तो ये एक मैट का बन जाएगा डिज़ाइन। फिर जिसे हमने पहले नहीं उठाया था अब हम उसे उठाएंगे इस तरह से। एक बारी उसे छोड़ेंगे, फिर दूसरे को उठाएंगे, फिर दूसरे को छोड़ेंगे, तो फिर तीसरे को उठाएंगे, इस तरह से करते हुए फिर इसके बीच में एक पट्टी हम इंसर्ट करेंगे। टोटल हमने बाईस पट्टियाँ काटी थी, तो ग्यारह ऐसे जाएगा और ग्यारह इस तरफ से आएगा, तो टोटल बाईस कंप्लीट हो जाएगा। तो इस तरह से ब्लॉक बनाते हुए हम सारे मैट को नीचे तक कंप्लीट कर लेंगे। दोनों तरफ पिन जरूर लगा दें ताकि खिसके नहीं। इस तरह से सारी मैट को पूरी को कंप्लीट करके देखो इस तरह से हमने कंप्लीट कर लिया। अब इसके साइड साइड में जितनी भी निकली हुई है बोरी की पार्ट उसे हम काट लेंगे। एक तरफ तो हमारा फिनिश है ऊपर में जहाँ पर हमने पाइपिंग लगाया है, तीन तरफ का हम काट लेंगे, काट के इसे बराबर कर लेंगे। मोटी और बड़ी वाली जो सुई होती है उसमें हम धागा डाल लेंगे या ऊन डाल लेंगे और उससे हम तीनों तरफ सिलाई कर देंगे, क्योंकि एक तरफ तो हमारा कंप्लीट है पाइपिंग से, तीन तरफ बचा हुआ, तीनों तरफ हम उसे सिलाई करके फिक्स कर लेंगे इस तरह से। सिलाई कर लेती हूँ पहले मैं। तो देखो मैंने सारा सिलाई कर लिया है। अब मैं तीन तरफ के लिए कपड़ा काटूंगी। जैसे एक तरफ हमने फिनिश किया पाइपिंग से, वैसे ही हम तीन तरफ भी कर लेंगे फिनिश।
तो कपड़ा काट के मैं इसे फिनिश करके आपको दिखाती हूँ। तो देखो मैंने फिनिश कर लिया है, चारों तरफ मैंने फिनिश कर लिया है। लेकिन बीच से क्या होगा ना, अगर किसी का पैर फंसेगा तो कोई गिर सकता है, तो इसलिए मैं एक तरह का डिज़ाइन भी बना रही हूँ और इसे फिक्स भी कर दूँगी इस तरह से। देखो ऊन से जहाँ पर हमारा पहला सिलाई लगा वहीं से हम सुई को इंसर्ट करेंगे और फिर दूसरी सिलाई लगाएंगे। इस तरह से करते हुए ये हमारा एक डिज़ाइन पैटर्न भी बन जाएगा। हमारा चटाई हो गया है कंप्लीट, मैट हो गया है कंप्लीट। तो ये बहुत ही यूज़फुल है, बनाना थोड़ा सा मेहनत है। अगर सिलाई मशीन है तो कोई भी मेहनत नहीं है, अगर नहीं है सिलाई मशीन तो थोड़ी सी मेहनत है और बहुत ही यूज़फुल चीज़ बनकर घर में हो जाएगा रेडी। ये डिज़ाइन और पैटर्न बनाने के लिए मैंने दो ऊन का यूज़ किया, एक पिंक और एक ब्लैक है। अगर आपके पास ऊन ना हो तो हम धागे से सिर्फ सिलाई भी कर सकते हो ऐसे। तो ये बनकर हो गया रेडी। तो चलो फ्रेंड्स, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and take care.